तो जैसे कि आपको पता है गेट 2023 ग्रेजवेट एप्टिट्यूट टेस्ट इन इंजिनरिंग 2030 का जो ऑर्गनाजिज इंस्टिट्यूड है वो है आई आई टी कानपूर तो आई टी कानपूर की ऑफिशल साइट पे अगर आप जाएंगे तो सबसे पहले आपको मिलेगा होम सब्जेक के लिए होने वाला है सब कुछ दिया है अगर आप नीचे थूड़ा सा नीचे जागे क्लिक करेंगे तो वहाँ पर देखेंके अभी जो है और आपको करना है तो ओं-लाइन रेजिस्टेशन के लिए कब से स्टार्टilo तो इसके बारे में समझ लीजिए क्या है गेट के अंदर और क्या के चीज़ें आपको ध्यान रख नहीं है सारी चीज़ें ध्यान रखिए देखें ओपनिंग डेट ऑफ कुछ कर सकते हैं 7th of October तक eligibility available of admin card जो है तीन जैनवरी को आ जाएगा डेट है 4-5-11-12 फैबरी को ठीक है 15 फैबरी को मिल जाएगी आपको और 21 फैब को आंसर की मिल जाएगी हां पर तीक फिर ऐसी देड़ दे रखी है आंसर की कपका प्रम्यांस होगी एनॉंस ऑफ रिजल्ट 16 मार्च को रिजल्ट एनॉंस होने वाला है गेट 2023 का और साथी साथ 22 मार्च को जो है आपको अपना स्कोर कार्ट एविलेबल हो जाएगा तो यह तो है इंपोर्टन डेट्स जो की हर बच्चे को ध्यान रखनी है नोटिफिकेशन के लिए आप यहां पे देखे नोटिफिक सारे सब्जेक्ट के लिए दिया हुआ है अगर आप चाहो तो स्लेबस देख सकते हो कूड और उसके सामने सब्जेक्ट दिये हुए अल्मोस्ट यह 29 सब्जेक्ट आपको यहां पे दिख रहे होंगे जिनके लिए गेट का पेपर होगा और क्या कंडिशन है किस तरीके का प यहां पर सब्जेक्ट मेंसन है तीन गंटे का पेपर होगा और यहां पर देखिए जैसे मैं फिजिक्स के बारे में बात करता हुँआ तो फिजिक्स में 15 कोशन जाने रप्टिट्टूट की है और सब्जेक्ट जो है पिच्चाश यहां पर मार्कस का है और तोटल जो कोश है यहने कि 15 marks के आपके question आएंगे general aptitude के और 85 marks के question आएंगे आपके जो subject है proper आपका subject रहे है question का pattern रहेगा general aptitude multiple choice question MSQ MSQ और numerical answer type question यह रहेगा है आप ठीक है number of question 10 आने वाला है जीए के 55 question आएंगे subject है तो total question आने वाला है 65 आप information जो है उसको download भी कर सकते हैं अगर आप चाहो ठीक है जो भी प्रीबिस एर question paper अगर आपको चाहिए तो प्रीबिस एर question paper मिल जाएंगे आपको subject wise देखें यह सेलेक करना है जिसे आपको चाहिए 2022 का question paper जिस भी subject का चाहिए आप download कर सकते हो ठीक है तो बहुत अच्छी facility आपको available है इंडियन citizen के लिए poster यहाँ पे है पोस्टर आप देख सकते हैं आप देखें कौन कौन से cities gate का poster आप यहाँ पे देख पार हो तो सारे subject mention है date exam की date subject है और जो fee है यान application fee जो है फीमेल SC STPW candidate के लिए है 850 रुपे बागी अधर candidate के लिए है कितना 1700 यह अगर आप लेट में भरते हैं यानि कि 30 September के बाद भरते हैं तो आपको 2200 रुपे करने बढ़ेगी तो इस बात को थोड़ा सा जान रखें और बाकी मुझे नहीं लगता कि हाँ पर और भी कोई इंपॉर्टेंट चीज है कि history first examination हुआ था गेट का 1983 में देखें गेट का पहला history भी दे रखी है कि गेट का पहला जो एक्जाम है कब हुआ था तो बहुत ही पुराना और एक जबरदस्त पेपर है कि देखें 1983 में पेपर हुआ था इन्फॉर्मेशन बाउचर है इंडियन इंजिनरिंग है न सब कुछ गिवन है इंडियन इस्ट्यूट आप टेक्नलोजी एंड किस ने कर आया था जो भी नाम है आप गेट 83 जनरल इंफॉर्मेशन तो जब यह पेपर हुआ था तो उसके लिए सारी इन्फॉर्मेशन यहां पर दे गई थी इन्फॉर्मेशन ऑपुचुनिटीज गिवन है जो भी गेट एडमिशन जो है वेलिड गेट स्कूर कें भी यूज़ फॉर मास्टर डिग्री एंड डिरेक्ट डॉक्टरेट इन इंजिनर यहां पर कर सकते हैं फाइनेंशल असिस्टेंट भी मिलता है कि क्वालिफाइड गेट स्टुटेंट को क्या मिलेगा उनकी मास्टर प्रोग्राम या अधर जो प्रोग्राम है उनके लिए यहां पर क्या मिलता है पीजड अगर आप करते हैं तो 31,000 रुपे पर मंद और पुछ उनिटी इजह रिखे एक्जैम सिटी अल्मोस्ट हर जोन में होती है यह ना अल्मोस्ट आपको सभी जगों मिल जाएगा कि बहुत सारे जगों पर यहां पर एक्जैम रिशन सिटी आपको मिलेंगी तो ज्यादा टेंसल नहीं लेनी है और इलिजिबिटी क्राइटे गेट 2023 के बारे में गो जब भी फॉर्म आएगा फिल अप करी है और अपडेटेट इंफॉर्मेशन आपको मिलते रहेगी इस चैनल के मात्यम से तो आपको क्या करना है सब्सक्राइब करना है फिजिक्यम एकेडमी की यूट्यूब चैनल को